नमस्कार दोस्तों, मास्टर मंतरा में आपका फिर से स्वागत है आज की वीडियो में हम लोग PIT 2022 से related maths के वो questions पढ़ने वाले हैं जो की करड़ी से यानि की वर्गमूल से related बहुत प्रकार के प्रश्ण बन सकते हैं जैसे की ऐसे प्रश्ण जिसमें वर्गमूल का बार-बार repetition हो अनन्त तक infinite series की ऐसे सभी प्रकार के प्रश्णों को हम लोग टच करेंगे जिसमें की बीच-बीच में सब को प्लस किया रहेगा किसी-किसी में माइनस किया रहेगा फिर आगे ऐसे ही series में प्लस है जिसका वर्गमूल नहीं निकल सकता है ऐसे प्रश्णों का उत्तर के आता है ठीक है और ऐसे series रहेगी इसका क्या answer आएगा ये सारे questions आप सिर्फ answer बताएंगे इसको solve करने की जरूरत नहीं होती है इसका answer मैं तुरंत बता यहां लिख सकता हूँ यहां इस question को देखा इसका answer मैं तुरंत लिख सकता हूँ इसलिए वीडियो को last तक देखना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है और इसके बाद कुछ ऐसे प्रश्ण जो की exams में आया था पिछले बार हर paper में आया हुआ था ऐसे सारे प्रश्णों को हम लोग भी बहुत तेज कोशिश करें गे यह सारी प्रश्ण बहुत ही आसान होते हैं सिर्फ हम लोग देखेंगे प्रश्ण को और उत्तर लिख सकते हैं इतने जादा यह easiest इसके पहले आते हैं सबसे पहले प्रश्न पर देखो यहां एक इन्फाइनाइट सीरीज है जहां अंडरूट 12 प्लस अंडरूट 12 प्लस अंडरूट 12 प्लस अंडरूट 12 और यह कहां तक जा रहा है अनंत तक यह बात विशेश ध्यान देने वाली है कि यह अनंत तक जा रहा ह अनंत तक इसको ऐसे सीरीज को क्या करते हैं देखो ये बारह है बारह को बारह का रिपेटिशन है बारह को दो भागों में तोड़ो बारह को दो ऐसे भागों में तोड़ना है कि जोड़ने गुड़ा करने पर हमारा क्या है बारह और घटाने पर एक यानि कि एक का ही अंतर हो जैसे 2-3, 3-4, 4-5, 5-6, 5-6 में एक कांतर है, 6-7 में एक कांतर है, तो ऐसे इस दो संख्याओं में तोड़ना है, जैसे बारख को अगर हम 4 और 3 में तोड़ते हैं, तो एक कांतर है और गुड़ा करने पर कितना आ गया, बारख, ठीक है, ऐसे इसको दो संख्याओं में हम क्या करेंगे तोड़ेंगे अब देखेंगे बीच में प्लस का निसान है कि माइनस का अगर प्लस का निसान है तो बड़ा वाला हमारा आंसर आजाएगा देखो चार और कि गुडा करने पर 30 आए और एक कांतर है तो 6 गुड़े 5 या 5 गुड़े 6 कुछ भी हम इसको लिख सकते हैं 5 गुड़े 6 सब में प्लस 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 है तो बड़ा वाला उत्तर है ठीक है बड़ा वाला क्यों आ रहा है कभी जोटा वाला भी आएगा कि नहीं यह भी हम दो देखेंगे तो इसका हमारा आंसर हो गया 6 इसका आंसर हो गया 4 110 धन अंडर रूट 110 धन अंडर रूट 110 धन ऐसे आ रहा है ठीक है अब थोड़ा सा इसको मैं मिटा भी देता हूं साथ साथ में ताकि आसानी से कुष्टन को सॉल्व कर सको है ठीक है तो 110 को हम दो ऐसी संख्याव में लिख सकते हैं 10 गुड़े 11 एक का अंतर और उड़ा करने पर 110 तो बड़ी वाली संख्या चुकि प्लस है प्लस है प्लस है तो हमारा आंसर आ जाएगा बड़ी वाली संख्या ठीक है अगला है यहाँ पर माइनस माइनस शुरू है य जिसका गुड़ा करने पर जपन आए और एक कांतर है तो 7 गुड़े 8 अब चुकि माइनस है तो छोटी वाली संख्या आंसर होगे साथ प्लस रहेगा तो बड़ी संख्या और माइनस रहेगा तो छोटी संख्या क्या इस प्रश्न का हम लोग सॉल्व करने की ज़रूरत है एक्जाम में सिर्फ माइन्ड में कैलकुलेट करके इसका आंसर नहीं दे सकते हैं क्यों नहीं दे सकते हैं 380 रिर 380 रिर 380 ठीक है सभी ये भी 380 है ठीक ऐसे ही ये चलता जाएगा अब इसका आंसर क्या आएगा देखो इसका आंसर 19 गुड़े 20 करो 19 गुड़े 20 19 गुड़े 20 हो जाएगा 380 एक का आंसर माइनस है तो आंसर आजाएगा 19 20 माइनस अंडर रुट तो माइनस अब इसके लिए क्या करेंगे इसको दो को हम लोग लिख सकते हैं एक गुड़े दो को हम लोग एक गुड़े दो लिख सकते हैं और चुकि छोटा वाला उत्तर होता है तो इसका आंसर आजाएगा एक उम्मीद करता हूँ कि ये प्रश्ण आपकी समझ में आया होगा आगे आते हैं अब इसमें वो टूट नहीं रहा है इसमें क्या है वह दो संख्याओं की गुडन फल के बराबर नहीं आएगा तब क्या करेंगे हर प्रकार के प्रश्ण हम लोग इसमें देखेंगे इन्फाइनाइट नहीं रहेगा तो क्या करेंगे ठीक है हर प्रकार के कुश्यंस को हम लोग इसमें देखेंगे चलो यहां से शुरू करते हैं तीसरे प्रश्ण से अंडरूट 13 प्लस अंडरूट 13 प्लस अंडरूट 13 और यह इंफाइनाइट तक जा रहा है जो की अंडरूट यह जो 13 है या किसी भी ऐसी दो संख्या से गुडनफल के में आ ही नहीं रहा है तब ऐसी स्थिति में क्या करेंगे इसका एक फॉर्मूला होता है formula क्या होता है माल लो ये है A या फिर X कुछ भी माल माल लो ये क्या है X X ही माल लेते हैं इसको ठीक है X ये है X तो इसका formula होता है इसका under root 4 X plus 1 plus 1 by 2 ठीक है इसको कहीं लिख लेते हैं यहाँ पर लिख लेते हैं under root 4 X plus 1 और फिर से plus 1 ये मैं बीच में इसलिए लिख रहा हूँ दोनों questions के बीच में लिखने का कारड ये है कि ये दोनों formula मिलते जूलते हैं चाहे वो plus का हो चाहे minus का हो फिर से formula को देखेंगे under root 4 X plus 1 ये दोनों एक काड़ी में plus 1 बटे 2 ठीक अब इसको solve करेंगे पहले सवाल को पहले सवाल को हम लोग solve करते हैं under root 13 plus under root 13 ये है तो इसका solution हो जागा under root 4 गुडे 13 धन 1 चाहर गुडे 13 धन 1 धन 1 बटे 2 चाहर गुडे 13 कितना होगा 26 तर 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 चो के 52 और एक तीरपन under root 53 प्लस 1 बाइ 2 ये हमारा answer आगया इसका answer आएगा under root इसका answer आजाएगा under root 53 प्लस 1 बाइ 2 हो सकता है थोड़ा सा कठीन लगे अटपटा लगे लेकिन फिर अभी आपको ये बहुत ही आसान लगने लगेगा अभी आपको ये बहुत ही ज़्यादा आसान लगने लगेगा अगले question पर आते है अगला question है under root 30 प्लस under root 30 ऐसी लगाओ इसी formula से under root 4 गुडे 30 धन 1 बाइ 2 यानि कि under root 100 ये formula है 4x plus 1 plus 1 120 धन 1 धन 1 बाटे 2 बराबर under root 121 धन 1 बाटे 2 बराबर 11 121 कि इसका वर्ग होता है 11 का धन 1 बाटे 2 बराबर 12 बाटे 2 बराबर 6 अब देखो इसका answer आगया हमारा 6 तो जब 6 simple answer था तो ये सवाल मैंने इसलिए दिया था इसके बीच में कि हम चेक कर पाएं कि हमारा answer सही आ रहा है कि नहीं सही आ रहा है तो answer हमारा बेलकुल सही आ रहा है इस formula से और अगला सवाल है under root 17 की infinite series under root 4 गुडे 17 धन 1 फिर से धन 1 बाहर बटे 2 under root 34 गुडे 17 धन 1 बटे 2 यानि under root 69 प्लस 1 बाइट 2 हमारा answer आ कि ठीक है बिलकुल भी हमको इसमें वो घबराने की जरूरत नहीं है इसका यही answer ही आएगा अब यह formula था यह plus के लिए था अगर minus रहेगा तो उसके लिए भी मिलता जुलता formula है minus का एक formula होता है 4x plus 1 minus 1 ठीक है by 2 ठीक है थोड़ा सा दूसरे color से इसको लिखते हैं अगर दूसरे color से लिखना चाहे है तो 4x plus 1 minus 1 by 2 यानि कि सिर्फ इसकी जगह हम minus कर देंगे तो हमारा minus वाला formula बन जाएगा चलो इस question को solve करते हैं यह हो जाएगा under root 4 गुडे 13 रान एक रिड़ एक बटे दो तेरा 26 तेरा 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 चोग के 52 और एक तेरपन रिड़ एक बटे दो हमारा answer आगे एक्वल टू अंडर रूट फिफ्टी 3 minus 1 by 2 तुरंत answer लगा सकते हैं ऐसे ही 20 का है 20 का क्या हो जाएगा 20 का भी हम लोग ऐसे ही निकाल सकते हैं इसको मिटाते हैं इन सबको मिटाते हैं 20 का हम लोग दो तरीके से वह पूराने तरीके से भी लगा सकते हैं इस चार गुड़े 5 हो जाएगा छोटा वाला हमारा उत्तर 4 इसका आएगा ठीक है लेकिन हम जोब नया तरीका एक सीख रहें तो नया तरीके से ही इसको लगाएंगे नया तरीका है अंडर रूट 4 इंटू 20 प्लस 1 माइनस 1 बाई 2 24 के 80 धने के 80 रीड एक वटे 2 यानि की 9 रीड एक वटे 2 यानि की 8 वटे 2 यानि की 4 हमारा आंसर आ गया यह फॉर्मूला शुरू में थोड़ा सा कठी लग सकता है लेकिन बाद में यह बहुत ही ज़्यादा आसाल हो जाता है और अब आते हैं लास्ट सवाल पर अंडर रूट 15 माइनस यह भी इनफाइनाइट सीरीज है इसका हो जागा अंडर रूट चार गुडे 15 धन एक रिड एक बटे 2 15 चोग के 60 एक 60 एक रिड एक बटे 2 ठीक है कोई भी सीरीज रहेगी ऐसे ही कुछ भी लिख लो यहाँ पर 18 लिख लो कोई भी फोशन रहेगा तुरंथ हम लोग इससे लगा पाएंगे बिल्कुल भी इसमें दिमाग लगाने की जरूत नहीं है अब आते हैं एक अगले टाइप पर जो की बहुत ही ज़्यादा आसान है अंडर रूट टू अंडर रूट टू बीच में कोई निसान ही नहीं है इसका आंसर जो यह होता है यह इन्फाइनाइट तक अगर जा रहा है तो जो यह संख्या होती है वही इसका आंसर आता है ये भी infinite तक जा रहा है 5 इसका answer ये भी infinite तक जा रहा है 33 इसका answer है बीच में कोई symbol नहीं रहेगा तो A under root A under root A अगर infinite तक जा रहा है तो A हमारा वही same to same answer आजाता है ठीक है तो ये सारी चीज़े आप screenshot ले सकते हैं और अपनी copy पर note down भी कर सकते हैं वीडियो पॉस करकर अब आते हैं अगले question पर पिछले question में ये infinite तक जा रहा था अनंत तक लेकिन इसमें अगर ये limited रहे अनंत तक नहीं जाएगा तब क्या करेंगे कुछ दूर जाकर ये रूख जाए तीन बार तीन बार चार बार ऐसे जाकर रूख जाए अब इसका एक बहुत ही आसान सा formula होता है देखो ये जो नीचे लिखा हुआ है तीन पहले तो यहां लिख दो अब इसके घात में यहां पर एक घात का निसान बनाएंगे ठीक है बटे में कुछ आएगा अब वो कितना बटे में आएगा यह भी देख लो कितनी बार कड़ी का निशान है एक दो तीन दो के घाते तीन या फिर दो का गुड़ा दो गुड़े दो गुड़े दो कितना हो जाएगा आठ और इसी से एक कम यानि कि इसी से एक कम हम लोग क्या करेंगे उपर लिख दे प्रहुंगे दो गुड़े दो गुड़े दो हो गया अठ और इसी से एक कम साथ हमारा अंसर आ गया सबसे पहले नीचे लिखेंगे बेस 1-2-3 यानि दो का गुड़ा दो में तीन बार दो गुड़े 2 गुड़े 2 कितना हुआ आठ अब इसके उपर इसी से एक कम इसे ही चर अंडरूट 6, अंडरूट 6, चार बार है, सबसे पहले लिख लो चार, दो, एक, दो, तीन, चार, चार बार कड़ी है, दो गुड़े, दो गुड़े, दो, दो, दून, चार, दो, नियाट में 16, 16 और उपर इससे एक कम करके लिख दें यानि 15 बटे 16, 7 बटे 8, 7 बटे 8, ठीक, ऐसे ही कोई भी संख्या रहेगी, कोई भी संख्या रहेगी, आप लिख सकते हैं, मैं एक सवाल दे रहा हूँ, under root 9, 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 इसका अउसर की आएगा, 9, कितनी बार कड़ी हैं, 1, 2, 3, 4, 5, इसका उत्तर आ जाएगा उमीद है ये प्रश्न भी आपकी समझ में आ गया होगा अब आते हैं कुछ ऐसे प्रश्नों पर जो उससे मिलता जुलता है लेकिन थोड़ा सा अलग है इन सिरीज नहीं है ऐसे प्रश्नों को कैसे हल करेंगे ये exams में आने वाले questions है और आ चुके हैं इसको बहुत ही आसानी से हम लोग हल करें एक दम patience के साथ है 40 सबसे अंदर वाले bracket को यह 9 यह सबसे अंदर क्या है एक 80 है एक 80 को जब बाहर निकालेंगे ति हो जाएगा गुड़े ठीक है यह 9 बाहर था यह जब यहां कोई निशान रहें रहता है तो गुड़े का निशान रहता है अंडर रूट 40 धन 9 गुड़े 9 एक 80 बराबर अंडर रूट 121 और 101 का होता है इसमें देखेंगे बहुत ही पेसेंस के साथ सबसे अंदर वाले को सबसे पहले हल करेंगे बाकी को ऐसे ही उतार लेंगे यह बहर आके हो जागा चार एक स्टिप में एक ही करेंगे नहीं तो गलत हो सकता है इसको अंदर जोड़ लो यह हो गया 25 11 धन ये बाहर आके 5 हो जाएगा जूड़ जाएगा 16 हमारा आंसर आ गया इसको हल करेंगे 5 धन 11 धन और 19 धन अंडर उटिये हो गया 29,7,36 पांच धन 11 धन और 19 धन ये कड़ी से बाहर आकर हो गया च्छा पांच धन 11 धन और नई सर्चा जोड़ दो 25 पांच धन 11 धन कड़ी से बाहर लाओ 5 पांच धन 11 पांच 16 पांच धन कड़ी से बाहर लाओ 4 9 कड़ी से बाहर लाओ 3 हमारा आंसर आ गया तो ये कोशन बहुत ही आसान होते हैं बस हमको क्या करना है पेसेंस से इनको सॉल्व करना है एक्जाम में बिना मिस्टेक किये और थोड़ा सा समय तो लगेगा ही लेकिन घबराने की जरुवत नहीं है अब देखो ऐसे प्रशनों को कैसे हल करेंगे ये एक्जाम में रिपीट होने वाले कोशन्स है और पक्का आपके एक्जाम में आएगा तो देखो एक फॉर्मूला होता है A स्कॉर माइनस B स्कॉर इसका मतलब होता है इसको जब इलबराट करोगे तो A प्लस B और A माइनस B यहाँ देखो करड़ी दियो ही है अगर कोई भी करड़ी में ऐसे कोई चीज दिया हुआ है और इसका अगर हम लोग वर्ग करते हैं तो यह करड़ी से बाहर आ जाता है ठीक है तो इसी का यूज करते हुए हम लोग इन कोईश्टन को सॉल्व करते हैं ठीक हम जानते हैं कि अगर A प्लस B दिया हुआ है और अगर यह दिया हुआ है इसमें हम A माइनस B का गुड़ा करेंगे तो फिर यह वर्ग के फॉर्म में आ जाएगा कड़ी सॉल्व हो जाएगी या A माइनस B दिया हुआ है अगर हम इसमें A प्लस B का गुड़ा कर देंगे तो यह फिर कड़ी के फॉर्म में आ जाएगा इसका यूज करते हुए हम इन सभी प्रश्णों को हल करेंगे, ठीक, चलो आते हैं पहले प्रश्ण पर, यह मालो यह A है, यह B है, A-B है, अगर हम उपर और नीचे, ऐसा ही प्लस लगा कर, गुड़ा कर दें, तो क्या इसके मान पर कोई प्रभाव पड़ेगा, नहीं पड़ सकते हैं, उपर इसका गुड़ा किया, यह हो गया, अंडर रूट 7 प्लस अंडर रूट 6, क्योंकि 1 से गुड़ा होगा, उतना ही हो जाएगा, लेकिन यह माइनस है और यह प्लस है, तो A स्कार माइनस B स्कार के फॉर्म में यह बदल जाएगा, तो अंडर रूट 7 का स्कार हो जाएगा, माइनस अंडर रूट 6 का स्कार हो जाएगा, ठीक है, उपर Y सेम टू सेम रहेगा, और नीचे यह 7 का स्कार, 7 माइनस 6 बराबर 1, यह 1 के बराबर होता है, तो क्या करेंगे हम, कि अगले में अंडर रूट 7 प्लस अंडर रूट 6 हमारा आंसर आगा, गवराने क की जरूरत नहीं होती है, ऐसे प्रश्णों को बहुत ही आसानी से हम लोग सॉल्फ कर पाएंगे, कैसा भी प्रश्ण रहें, नीचे वाले को ही बदलते हैं, उपर वाले को बदलने की कोशिच नहीं करते हैं, वो अपने आप बदलता है, नीचे वाले को ही उल्टा लिखते यह वेशा है यह प्रत्सरेंट है देख़ो यह माइनस है यह माइनस से बीच में से गुड़ा करदा रूट सेवं प्लस अन्डरूट इस अंडरूट शेग्स प्लस अंडर वोट 6 तो इससे बी गुड़ा करा नीलिसी के जो यहाँ प्लस लगाकर क्या करो ढूल वड़ुड है ब्लस अंडर वाला करो ब्लस नाट कर रहूं है उपर वाले में उपर वालर दे diplomacy है। है गुड़े a plus b तो ये a plus b का whole square हो गया under root 7 plus under root 6 इसी का दो बार गुड़ा है और नीचे under root 7 का square minus under root 6 का square ये हो गया a square plus b square plus 2 ये भी यानि कि under root 7 का square plus under root 6 का square plus 2 under root 7 into under root 6 इसको फैला तो और इसको फैला तो 7 रिड़ एक 6 यानि कि एक हो गया उपर वाले कोई solve करेंगे ये एक हो गया एक को लिखो चाहे मतलिक कोई बात नहीं ये हो गया 7 धन अंडर root 6 को फैलाया तो होगा 6 धन 2 under root 7 गोड़े 6 या फिर इसको 56 चाह साते 42 भी लिख सकते है इसको जोड़ दो 13 plus 2 under root 42 हमारा आंसर आ गया अब आते हैं अगले सवाल पर अगले सवाल को भी हम लोग क्या करेंगे इन्टू under root 3 plus under root 2 अपार under root 3 plus under root 2 शिर्फ इसमें गुड़ा करेंगे इधर वाले को सेव टू सेम चोड़ देंगे under root 3 plus under root 2 माइनस यह हो जागा under root 3 plus under root 2 और अपार यह स्क्वार हो जागा under root 3 का स्क्वार माइनस under root 2 का स्क्वार ठेक है इसको और सॉल करो अंडर रूट 3 प्लस अंडर रूट 2 माइनस अंडर रूट 3 प्लस अंडर रूट 2 अपान 1 यानि कि अपान 1 को हम लोग चाहे तो यहां से गया भी कर सकते हैं यह जाएगा अंडर रूट 3 प्लस अंडर रूट 2 माइनस अंडर रूट 3 माइनस अंडर रूट 2 यह माइनस दोनों में गुड़ा होगा दोनों माइनस माइनस हो जाएंगे और यह कट जाएंगा अंडरूट 3 में संडरूट 3 गया 0 और अंडरूट 2 में संडरूट 2 गया 0 हमारा 0 आंसर आ जाएगा क्या इसको देख कर लगा था कि इसका अंसर 0 आएगा बिल्कुल भी नहीं लग रहा था अब आते हैं अब आते हैं ऐसे सवाल पर दूसरा वाला जो है इसी का गुड़ा करत अंडरूट 5 प्लस अंडरूट 3 अपार अंडरूट 5 प्लस अंडरूट 3 ठीक इधर वाले को सेम यह 2 अंडरूट 5 प्लस अंडरूट 3 दो से गुड़ा करो इसको कोष्टाक में लिख दो अर नीचे क्या हो जाएगा अंडरूट 5 का स्कौारर अंडरूट 3 का स्कौार ठीक है अंडरूट 5 माइनश अंडरूट 3 प्लस 2 अंडर रूट 5 प्लस अंडर रूट 3 और यह हो जागा 5 रिड 3 यह हो जागा 2 और इसके गुड़े में तेकर जाएगा यह हो जाएगा अंडर रूट 5 minus under root 3 plus under root 5 plus under root 3 यह minus में है यह plus में है यह दोनों कर जाएंगे और यह हो जाएगा under root 5 plus under root 5 equal to 2 under root 5 हमारा आंसर तो उम्मीद करता हूँ कि यह सभी प्रस्ण आपकी समझ में आए होंगे और ये बहुत ही आसान आसान प्रस्न थे और ये सभी आपको अगर समझ में आए कोई चीज नहीं समझ में आए तो comment box में comment करें और ऐसे ही सभी topics हम लोग यहां पर पढ़ते रहेंगे तो channel को अभी subscribe करें वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को like करें मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक पढ़ते रहें और best of luck for exam thank you